अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो आप आज जानने वाले हो एक ऐसे वेबसाइट के बारे में जहां से आप 30 से लेकर हंड्रेड डॉलर हर घंटे Easily Earn कर सकते हो। वह वेबसाइट पे हमें करना क्या है, ये वेबसाइट पे हमें वेबसाइट टेस्टिंग करनी है। मतलब ये वेबसाइट हमें ऐसा वर्क प्रोवाइड करती है जहाँ से हमें दूसरे वेबसाइट को ओपन करना पड़ता है और उन वेबसाइट को ओपन करने के बाद वहाँ पे स्क्रीनशॉट लेने पड़ते हैं। जैसे ही आप लोग स्क्रीनशॉट ले लोगे आपका काम हो गया। तो वेबसाइट टेस्टिंग करके हम इस वेबसाइट से Earn कर सकते हैं और जो भी हमारी अर्निंग मनी रहेगी वो हमारे पेपल अकाउंट में ले सकते हैं या फिर हम डायरेक्टली उसे हमारे बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो ज़्यादा दिमाग ना लगाते हुए हम सीधे चलते उस वेबसाइट पे। तो आपको जो ये वेबसाइट ओपन करनी है वो आपको क्रोम पे ओपन करनी है। अगर आप फायरफॉक्स पे ओपन करोगे तो शायद ये वेबसाइट काम ना करे। तो सीधे हम क्रोम पे जाते हैं और ये वेब तो जो ये वेबसाइट का नाम है वो है वैलिडेटली डॉट कॉम। तो मैं सिंपली इसे ओपन कर देता हूँ। तो सबसे पहली वाली वेबसाइट रहेगी जो है panel dot validetely dot com. तो सबसे पहले हमें इस पर रजिस्टर करना पड़ेगा, तो मैं रजिस्टर पे क्लिक कर देता हूँ। लोड हो रहा है ये, ठीक है। तो कुछ ऐसा पेज आपके सामने ओपन होगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्रिएट अकाउंट करना है। क्रिएट अकाउंट में क्लिक कर देता हूँ। अब अकाउंट क्रिएट करने के लिए ये जो वेबसाइट है वो हमसे कुछ क्वेश्चन पूछेगी और उस क्वेश्चन के बेसिस पे ही हमें वो वर्क प्रोवाइड करेगी। तो जल्दी जल्दी मैं बताता हूँ आपको क्या फिल करना है। तो सबसे पहले आपको आपका डिवाइस सेलेक्ट कर लेना है, जैसे आईफोन, आईपैड, एंड्रॉयड। मेरे पास एंड्रॉयड है तो मैं एंड्रॉयड कर लेता हूँ। Next, which type of computer do you own, आपके पास जो है आप वो कर सकते हो। नेक्स्ट, वर्जन क्या है आपके विंडोज़ का, मेरा ये है तो मैं कर लेता हूँ सेलेक्ट। मेल या फीमेल, ऑफ कोर्स मेल, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद what year were you born, which is your level of education. अभी आपको यहाँ पे ध्यान देना है, आपको यहाँ पे कॉलेज ग्रेजुएट ही डालना है। इससे कम डालोगे तो शायद आपको जो वर्क है वो थोड़ा कम प्रोवाइड हो, तो आपको यहाँ पे कॉलेज ग्रेजुएट ही डालना है। नेक्स्ट, अब इसके बाद फुल टाइम, पार्ट टाइम, क्या क्या कैसे काम करते हो, तो यहाँ पे आपको सेल्फ एम्प्लॉयड डालना है, ठीक है। फिर से कर देता हूँ नेक्स्ट। अब in which industry are you working, कौन से इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डालनी है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, क्योंकि इस इंडस्ट्री में ही आपको ज़्यादा वर्क प्रोवाइड होगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डाल देता हूँ, इसको करते हैं हम सिलेक्ट और कर देते हैं नेक्स्ट। उसके बाद which is your job title, अब आपका जॉब टाइटल क्या है, तो आप कुछ भी डाल सकते हो। तो सबसे बढ़िया जो रहेगा वो आप डाल सकते हो मार्केटिंग मैनेजर, ठीक है, आप यही डाल देना। और what's your annual household income, कितनी इनकम है आपको, इसमें से 75 टू 125 के पर ईयर या फिर ओवर 125 के पर ईयर डालना है। तो मैं ओवर डालता हूँ और कर देते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे आपको आपका फुल नेम डालना है, तो मैं मेरा डाल देता हूँ। हम्म, ठीक है, ये मैंने मेरा फुल नेम डाल दिया, फिर नेक्स्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको ईमेल डालनी है, आपकी कोई भी ईमेल। तो मैं जल्दी से मेरी ईमेल डाल देता हूँ। ठीक है, ये मैंने मेरी ईमेल डाल दी। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी पेपैल ईमेल डालनी है। अब पेपैल ईमेल कहाँ से लाए? अगर आपके पास पेपैल अकाउंट है तो आपको पता होगा पेपैल ईमेल क्या रहती है। अगर नहीं है आपके पास पेपैल अकाउंट तो आपको सिंपली क्रिएट कर लेना है। जैसे कि आपको पेपैल की वेबसाइट पे जाना है, पेपैल, ठीक है, पेपैल की वेबसाइट पे जाओ और वहाँ पे आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आपको आपका मोबाइल नंबर देना है और मोबाइल नंबर देने के बाद आपको आपकी ईमेल देनी है। जो आप ईमेल दोगे वही आपकी पेपैल वाली ईमेल बन जाएगी, ठीक है। रजिस्टर करने के बाद आपको आपकी पेपैल ईमेल मिल गई, तो वही आपको पेपैल ईमेल यहाँ डालनी है। मैं डाल देता हूँ यहाँ जल्दी से, फिर से नेक्स्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको आपका कोई भी एक पासवर्ड चूज़ करना जो आपको याद रहे। तो यहाँ पे मैं जल्दी से कोई एक पासवर्ड डाल देता हूँ और यहाँ पे आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, ध्यान से देखना है इसके, ध्यान से देखना है इसे। तो ये आपको कहेगा डिटेक्ट माय लोकेशन, आपकी लोकेशन बताने के लिए। तो आपको यहाँ पे इंडिया का लोकेशन नहीं डालना है। अगर आप इंडिया का लोकेशन डालोगे तो आपको कम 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 वैल्यू वाला इनकम वाला वर्क प्रोवाइड होगा, ठीक है। तो डिटेक्ट माय लोकेशन पर दबाने के बाद आपको कुछ ऐसा आएगा, ये नो योर लोकेशन वाली परमिशन मांगेगा आपको, तो आपको सिंपली ब्लॉक कर देना है। और यहाँ से आपको ये कहेगा प्रोवाइड टाइम जोन मैन्युअली, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको टाइम जोन डालना है। टाइम जोन में आपको हाई हाई टीयर कंट्री का टाइम जोन डालना है। जैसे कि हम चलते हैं अमेरिका की तरफ, तो मैं यहाँ डालता हूँ अमेरिका, अर्जेंटीना, कार्डोना, ठीक है, यहाँ डाल देता हूँ। आपको कंट्री सेलेक्ट करनी है तो यूनाइटेड स्टेट्स डाल देता हूँ, यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। डालने के बाद कंट्री हो गई, स्टेट में आप कुछ भी डाल सकते हो, यहाँ नीचे बहुत सारी है, तो मैं कैलिफोर्निया डाल देता हूँ। फिर नेक्स्ट कर देना है आपको। अब ये आपको बोलेगा कि आप टर्म्स टर्म्स ऑफ सर्विसेज को एग्री करते हो, तो आपको येस कर देना है। फिर से नेक्स्ट।
नेक्स्ट करने के बाद आपका अकाउंट साइन अप हो गया यहाँ पे। अब इसके बाद आपको एक टेस्ट करने बोलेगा वो, ठीक है। तो टेस्ट करने पे वो क्या बोलेगा कि आपको आपका माइक्रोफोन ओपन करना पड़ेगा, कुछ थोड़ा बहुत बोलना पड़ेगा, जो भी आप लिख के आएगा वो बोलना पड़ेगा, बस। इतना करने के बाद एक मिनट का आपका स्क्रीनर टेस्ट रहेगा। ये करने के बाद आपको ईमेल आएगा, ठीक है। ये लोग ईमेल भेजेंगे एक दिन या दो दिन के अंदर। तो ईमेल पे बताया जाएगा कि आपका जो अकाउंट है वो वेरीफाई होता है या नहीं होता है। अगर आपका अकाउंट वेरीफाई हो गया तो आपको ईमेल पे ही ये लोग वर्क प्रोवाइड करेंगे। आपको ईमेल पे वेबसाइट भेजे जाएंगे, वेबसाइट की लिंक भेजी जाएगी। जैसे ही आप वेबसाइट की लिंक को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद आपको वहाँ पे स्क्रीनशॉट लेने पड़ेंगे। बस आपने जैसे स्क्रीनशॉट ले लिया आपका काम हो गया और इस तरह से आपकी इनकम होगी जो कि आपके वैलिडेटली डैशबोर्ड में दिखाएगी। तो ये स्क्रीनर टेस्ट पे मैं एक बार दबा देता हूँ। I will test the website, ऐसा ऐसा नेक्स्ट करना है। Okay, I am ready to begin the test, इतना करना है। और उसके बाद आपको माइक्रोफोन एसेस मांगेगा ऐसा वैसा, तो आपको कर देना है। और जो लिखा है नीचे I am ready to begin the session, इसको बोलना है तेज से। इतना करने के बाद आपका वैलिडेटली का अकाउंट बन गया और जैसे ही आपका अकाउंट वेरीफाई होता है आपको वर्क प्रोवाइड होना चालू हो जाएगा और आपकी अर्निंग होगी, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो आप लोग समझदार हो, आपको पता है क्या करना है। Thank you.